Hello friends, welcome to my channel Apni Rasoi.
आज मैं बनाने जा रही हूँ Vegmanchurian, जिसके लिए मैंने यहाँ पे कुछ सब्जियाँ ली हैं। कुछ सब्जियों को मैंने ग्रेट करके लिया और कुछ सब्जियों को बारीक काट के लिया है। तो आधी पत्ता गोभी को मैंने ग्रेट करके लिया है और दो बड़े साइज के गाजर को भी ग्रेट कर लिया है। आधी शिमला मिर्च को बारीक बारीक काट लिया है और आधी फूल गोभी को मैंने बहुत ही बारीक काट लिया है। आप चाहें तो फूल गोभी को ग्रेट करके भी ले सकते हैं, पर बहुत बारीक काटने पे भी वो ठीक है। तो ज़्यादा मात्रा में हमें पत्ता गोभी लेना है, उससे थोड़ा कम गाजर, उससे कम हमें शिमला मिर्च लेना है। वैसे सब्जियां आप अपनी पसंद से जैसे चाहें कम ज़्यादा कर सकते हैं, पर पत्ता गोभी थोड़ा सा ज़्यादा ले इसमें। तो सभी सब्जियों को हम मिक्स करके ही एक बाउल में रखेंगे और इसमें हम थोड़ा सा नमक डालेंगे। तो आधी छोटी चम्मच हम यहाँ पे नमक डालेंगे। इन सब्जियों में नमक को मिक्स करके और इसे ढक के हम 10 मिनट तक रख देंगे, ताकि इन सब्जियों से एक्स्ट्रा पानी जो है वो निकल जाए और सब्जियां हमें बिल्कुल सूखी मिले Manchurian बॉल्स बनाने के लिए। तो इन्हें एक साथ ही डाल के, नमक डाल के हम ढक के रख देते हैं 10 मिनट के लिए। तब तक हम बाकी की तैयारियां कर लेते हैं, क्योंकि Manchurian बनाने में तैयारियों में ही ज़्यादा टाइम लगता है, बनाने में बहुत कम टाइम लगता है। तब तक हम प्याज वगैरह काट लेते हैं। तो 10 मिनट हो गया है यहाँ पे और अब इन सब्जियों में से नमक जो है अच्छे से रिलीज हो गया होगा। तो चलिए इनमें से हम पानी को अलग कर लेते हैं। तो दोनों हाथों की सहायता से ही हम इस तरीके से सब्जियों को अच्छे से निचोड़ के इसका सारा पानी निकाल देंगे और इसे अलग एक बर्तन में रखते जाएंगे। तो ऐसा करने से ये होगा कि सब्जियों में से जो पानी है वो निकल गया और Manchurian के बॉल्स बनाने में बहुत ही आसानी होती है, बॉल्स अच्छे से बन जाते हैं। और इसमें जो हम मैदा कॉर्नफ्लोर डालेंगे वो कम मात्रा में यूज होगा। सूखी सब्जियों में अगर हम इस तरीके से Manchurian बॉल बनाते हैं तो उसमें मैदा और कॉर्नफ्लोर ज़्यादा मात्रा में लगता है। तो जब हम Manchurian खाते हैं तो उसमें मैदा का टेस्ट थोड़ा ज़्यादा आता है। और अब क्या होगा कि सब्जियों से पानी जो है वो अलग हो गया, तो सब्जियां बिल्कुल सूखी मिल गई हमें। तो अब उसमें मैदा कॉर्नफ्लोर बहुत थोड़ा मात्रा में लगेगा, तो हमें Manchurian में सब्जी का टेस्ट ज़्यादा आएगा। तो ये देखिए इतना सारा पानी निकल गया इन सब्जियों से। तो इस पानी को हम फेंकेंगे नहीं, इसका यूज हम Manchurian के ग्रेवी में ही करेंगे, इसे फेंकना नहीं है। तो इसे हम अलग रख देते हैं और चलिए अब Manchurian बनाने की तैयारी करते हैं, Manchurian बॉल बनाने की। तो ये देखिए ये जो सब्जियां हैं बिल्कुल सूखी हैं, पानी तो निकल गया इसका। तो अब हम इसमें मैदा और कॉर्नफ्लोर डालेंगे। दोनों चीज़ें डालनी होती है, मैदा और कॉर्नफ्लोर दोनों मिक्स करके। मैदा ज़्यादा डालेंगे, कॉर्नफ्लोर थोड़ा कम। तो मैदा अभी मैं इसमें 2.5 चम्मच डाल रही हूँ और कॉर्नफ्लोर 2 चम्मच।
तो एक ही बार में आप ज़्यादा ना डाल दें, दोनों चीज़ें थोड़ी थोड़ी डालें, उसके बाद मिक्स करके देख लें, जब ज़रूरत लगे तो फिर आप ज़्यादा डाल सकते हैं। तो इसमें हम डालेंगे आधी छोटी चम्मच काली मिर्च का पाउडर, थोड़ा सा नमक डालेंगे, बिल्कुल हल्का सा, बारीक कटी हुई अदरक और बारीक कटी हुई लहसुन। तो हल्का सा नमक यहाँ पे आप डाल दें, क्योंकि इस पहले जो मैं हमने नमक डाला था वो नमक जो है वो पानी के साथ निकल गया, तो इसमें हल्का सा नमक डाल दें। वो वीडियो शायद शूट नहीं हो पाया, नमक इस मैंने फिर से दोबारा डाला था इसमें, बिल्कुल हल्का सा। तो अब इसे हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो मिक्स करके देखेंगे, अगर आपको गीला लगे तो थोड़ा सा आप मैदा या कॉर्नफ्लेक्स सॉरी कॉर्नफ्लोर इसमें और डाल सकते हैं, क्योंकि बिल्कुल ये सूखा होना चाहिए। इस तरीके का मतलब ये हो जाना चाहिए कि आप इसे जब गोल बनाएं तो अच्छे से गोल बन जाए। तो अगर गीला गीला लगे तो फिर आप थोड़ा सा मैदा और डाल दें। वैसे इसमें ज़्यादा मैदा या कॉर्नफ्लोर नहीं लगेगा, क्योंकि इसका पानी सारा निकल गया है और ये बिल्कुल सूखा है। तो ये देखिए ये अच्छे से बन जा रहा है और बिल्कुल एक बॉल की तरह, ये देखिए ये बॉल की तरह बन जा रहा है। तो अब हम इसमें मैदा या कॉर्नफ्लोर अब नहीं डालेंगे, ये बिल्कुल परफेक्ट है। तो अब हम छोटे छोटे Manchurian बॉल्स बना लेते हैं। तो मैं Gravy Wali Manchurian बना रही हूँ, आप ड्राई भी बना सकते हैं स्टार्टर के रूप में खाने के लिए, या फिर ग्रेवी वाली Manchurian भी बना सकते हैं रोटी पराठे के साथ खाने के लिए। तो छोटे छोटे से इस तरीके से हम बॉल्स बना लेंगे। और यहाँ पे मैंने दो चम्मच मैदा डाला है, उसमें इसे हम थोड़ा सा लपेट लेंगे, उससे Manchurian बिल्कुल भी नहीं फटेगा, कढ़ाई में बिल्कुल भी नहीं चिपकेगा। तो बस थोड़ा सा मैदा में इसे लपेट के बाकी का एक्स्ट्रा मैदा जो है हटा देंगे। तो इसी तरीके से हम सारे Manchurian बॉल को बना लेंगे। और जब तक मैं ये Manchurian बॉल बना रही हूँ तब तक मैंने गैस पे ऑयल गर्म होने के लिए चढ़ा रखा है। तो बहुत ही इजी है, आप बना सकते हैं। और अभी तो ठंड के मौसम में बहुत अच्छी अच्छी सब्जियां मार्केट में आती हैं, तो आप बहुत सारी सब्जियों को मिक्स करके इस तरीके से Vegmanchurian बनाएं। Manchurian को बनाने में टाइम बहुत कम लगता है, हाँ उसकी तैयारियों में टाइम ज़्यादा लगता है। तो तैयारियाँ तो आप पहले से भी करके रख सकते हैं और जब बनाना हो तो आप झटपट बना सकते हैं इस Vegmanchurian को। तो ये देखिए बिल्कुल गोल बन जाएगा, आपको बनाने में कोई परेशानी नहीं होगी इस बॉल को।
तो सारे Manchurian बॉल्स को मैंने बना लिया है। तो चलिए अब इसे हम फ्राई कर लेते हैं। ऑयल अच्छे से गर्म हो गया था तो लो मीडियम फ्लेम पे हम इन्हें फ्राई कर लेंगे। तो Manchurian बॉल्स को डालने के बाद तुरंत से इसे आप ना पलटें, कुछ सेकेंड्स के लिए रुक जाएं, उसके बाद आप इन्हें पलटें। और इन्हें हम बिल्कुल गोल्डन ब्राउन होने तक इन्हें हम फ्राई करेंगे। तो इसे हम उलटते पलटते रहेंगे। ये देखिए, ये गोल्डन ब्राउन हो गए हैं। तो बस अब हम इन्हें निकाल लेंगे, इससे ज़्यादा हमें इसे फ्राई नहीं करना है। और इसी तरीके से हम बाकी बचे हुए Manchurian बॉल को भी फ्राई कर लेंगे। तो आप सिर्फ गोभी Manchurian भी बना सकते हैं, सिर्फ पत्ता गोभी का भी बना सकते हैं, नहीं तो इस तरीके से सारी सब्जियों को मिक्स करके भी। दो चम्मच मैंने ऑयल कढ़ाई में छोड़ के बाकी का ऑयल निकाल लिया है। और इसमें अब हम डालेंगे बारीक कटी हुई लहसुन, बारीक कटी हुई अदरक, दो बारीक कटी हुई हरी मिर्च और इन्हें हम हल्का सा फ्राई करेंगे। जब ये सारी चीज़ें हल्का सा फ्राई हो जाए तब इसमें डालेंगे एक बड़े साइज का बारीक कटा हुआ प्याज और प्याज को भी हल्का सा फ्राई करेंगे। सारी सब्जियों को बहुत ज़्यादा हमें लाल नहीं करना है, बहुत ज़्यादा नहीं भूनना है। तो प्याज को भी हल्का सा फ्राई करेंगे। उस उसके बाद हम इसमें शिमला मिर्च और पत्ता गोभी बारीक कटी हुई थोड़ी सी डाल देंगे। ग्रेवी में थोड़ी सी सब्जियां अच्छी लगती हैं, आप इसमें गाजर और बीन्स भी डाल सकते हैं। तो बस थोड़ा देर हम इन्हें फ्राई करेंगे। तो ये सब्जियां हल्की सी फ्राई हो गई हैं, इससे ज़्यादा हमें फ्राई नहीं करनी है। तो चलिए अब हम इनमें सॉस डालेंगे, क्योंकि Manchurian में कोई अलग से मसाला नहीं डलता, सॉस डलता है। तो यहाँ पे मैं चिली टोमेटो सॉस डाल रही हूँ। इस चम्मच से तीन चम्मच चिली टोमेटो सॉस, जो कि थोड़ा तीखा होता है। उसके बाद मैं इसमें ग्रीन चिली सॉस डाल रही हूँ, इसी चम्मच से दो चम्मच। तो अगर आपको तीखा कम पसंद हो तो आप अपने हिसाब से डालें। मैंने हरी मिर्च भी डाला है तीखा के लिए। और अब इसमें डालेंगे हम सोया सॉस। सोया सॉस ज़्यादा नहीं डालेंगे, इसी चम्मच से आधी चम्मच।
आप इसमें एक दो चम्मच विनेगर भी डाल सकते हैं। तो बस अब हम इन्हें मिक्स करेंगे और ये जो सब्जियों वाला पानी था ना, उसे डाल देंगे। उसके बाद भी हम थोड़ा इसमें पानी डालेंगे, लेकिन वो पानी भी हम इसी में डाल देंगे ग्रेवी में। तो उस पानी में नमक था, तो इसलिए यहाँ पे हम ग्रेवी में नमक नहीं डालेंगे। वैसे आप टेस्ट करके देख लें, क्योंकि उसमें भी नमक था और सॉस में भी नमक होता है। तो आधी छोटी चम्मच मैंने यहाँ पे काली मिर्च का पाउडर डाला है। इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। फ्लेम को हाई कर देंगे और इसमें बॉईल आने देंगे। तो सारी सॉस में नमक होता है, तो इसलिए आप ग्रेवी को एक बार टेस्ट करके उसके बाद ही डालिएगा। एक छोटी चम्मच, देखिए बिल्कुल छोटी चम्मच है, इससे एक चम्मच मैंने कॉर्नफ्लोर लेके उसे दो चम्मच पानी में घोल बना के इसे डाल दिया है। इससे ग्रेवी जो है थोड़ी थिक हो जाती है। तो हमें बहुत ज़्यादा भी ग्रेवी को गाढ़ी नहीं करनी है। वैसे आप अपने हिसाब से ग्रेवी को गाढ़ी या पतली कर सकते हैं। तो एक दो चम्मच आप कॉर्नफ्लोर का घोल डाल देंगे तो ग्रेवी जो है काफ़ी गाढ़ी हो जाती है, जिस हिसाब से आपको रखना हो। तो अब हम इसमें Manchurian बॉल डाल देंगे और इसे पाँच मिनट तक इस ग्रेवी में पकने देंगे। तो आपको ये Manchurian जो है वो रोटी, पराठा, चावल किसके साथ खानी है, आपको कैसी ग्रेवी चाहिए उसके हिसाब से आप इसे पतली या गाढ़ी रखें। तो ये देखिए पाँच मिनट हो गए हैं और ये Vegmanchurian बिल्कुल तैयार है। ग्रेवी भी बहुत ठीक है, ठंडी होने पे थोड़ी और गाढ़ी हो जाएगी। तो हम गैस को बंद कर देते हैं और इसे निकाल लेते हैं। तो ये लीजिए आपका Vegmanchurian बनके तैयार है। इसे रोटी, पूड़ी, पराठे के साथ एंजॉय करिए। तो एक बार आप इसे ज़रूर ट्राई करें और अगर आपको ये रेसिपी अच्छी लगी तो प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें। चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर दें। मैं आपसे फिर मिलती हूँ अपने अगले वीडियो में। Bye bye.